नमस्ते, स्वागत है आपका हमारी नई वीडियो में। इस वीडियो में हम बनाएंगे ये rotating navigation using H T M L, C S S and JavaScript. इसको हम बनाएंगे तो आप देख रहे हैं हम बटन पे क्लिक कर रहे हैं तो हमारे पास हमारी Navigation शो हो रही है और क्रॉस पे क्लिक करें तो वो हाइड हो रही है। तो इसको हम बनाएंगे इस वीडियो में एंड इसका कंप्लीट कोड आपको इस गिटहब रेपो में मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड हमने यहाँ पे एक रूट की इमेज यूज़ की हुई है, तो इसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए इसके साथ शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। हम आ चुके हैं अपने वी एस कोड में और यहाँ पे मैंने फोल्डर ओपन करके है Rotating Navigation, और यहाँ पे हमारे पास Images Folder है, उसमें हमारे पास रूट की इमेज है जिसे हम यूज़ करेंगे एंड इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बना लेंगे index dot H T M L, styles के लिए बना लेंगे styles dot C S S and JavaScript के लिए बना लेंगे script dot J S. Index dot H T M L चलते हैं और यहाँ पे अपना वेल पेड कोड ले आते हैं। टाइटल में हम कर देंगे Rotating Navigation एंड अपने स्टाइल्स को लिंक कर लेंगे, link styles dot C S S and यहाँ पे अपनी स्क्रिप्ट टैग ले आएंगे और यहाँ पे सोर्स लगा देंगे स्क्रिप्ट डॉट जे एस। यहाँ पे लिखते हैं Rotating Navigation, सेव करते हैं और हम यहाँ पे गो लाइव पे क्लिक करेंगे और हमारी वेबसाइट यहाँ पे लाइव हो जाएगी। तो इसको किया मैंने लाइव सर्वर एक्सटेंशन को यूज़ करके, तो आप भी इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसमें यूज़ करेंगे फॉन्ट ऑसम आइकन्स, तो उसको भी ले आते हैं। फॉन्ट ऑसम सीडीएन यूज़ करेंगे और इसको ले आते हैं। तो यहाँ पे हम लिंक टैग को कॉपी करेंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो फॉन्ट ऑसम यूज़ कैसे कर सकते हैं, फॉन्ट ऑसम की वेबसाइट पे चलते हैं, सर्च आइकन्स पे। तो यहाँ पे हमारे पास आइकन आ रहा है तो इस पे क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पे नीचे हमारे पास ये आइकन आ गया, तो हम इसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे एफ ए सॉलिड लिखा हुआ है तो इसे हम शॉर्ट में एफ ए एस लिख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आते हैं बॉडी में अपने, और सबसे पहले मुझे एक डिव चाहिए जिसको हम क्लास देंगे कंटेनर, और इस डिव के अंदर एक सर्कल कंटेनर जो कि हमारे यहाँ पे आएगा एक सर्कल जिसको हम, जिसमें हम क्लिक करेंगे और हमारी Navigation रोटेट होगी। तो उसको हम क्लास देते हैं सर्कल कंटेनर, और इसके अंदर एक सर्कल और इसके अंदर एक बटन लगाएंगे जिसको हम क्लास देंगे क्लोज, और इसके अंदर आइकन। तो आइकन है मेरा F A S F A times और इसको हम वन कर देंगे। सेव करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे ये आइकन आ गया। अब ऐसे ही मुझे एक और आइकन चाहिए तो यहाँ पे हम कर देंगे एफ ए बार्स, तो यहाँ पे हमारा ये मेन्यू आइकन आ गया और इसको हम क्लास दे देंगे ओपन। सेव करते हैं। अब इसके बाद मुझे कंटेंट चाहिए, जो मेरा कंटेंट होगा मेरे पेज पे, तो उसके लिए यहाँ पे आते हैं और एक डिव बनाते हैं जिसको हम क्लास देंगे कंटेंट। और इस कंटेंट के अंदर सबसे पहले मैं एक एच वन ले लेता हूँ। यहाँ पे लिख देंगे हम Rotating Navigation. सेव करते हैं तो हमारे पास वहाँ पे Rotating Navigation आ गया। अब इसके बाद पैराग्राफ टैग लेंगे और इसमें कुछ लिख देते हैं Rotating Navigation के बारे में, तो उसको मैं कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। सेव करते हैं तो हमारे पास ये कंटेंट भी आ गया। हमारे पैराग्राफ टैग में ये टेक्स्ट आ गया जो कि मैंने डाला है creating and rotating navigation menu using H T M L C S S and JavaScript. तो ये हमने ऐड कर दिया। अब इसके बाद कुछ चीज़ें और ऐड कर लेते हैं, जैसे एच टू और यहाँ पे लिख देते हैं I am Groot. Save करते हैं तो हमारा I am Groot भी आ गया। अब एक पैराग्राफ टैग लेते हैं और इसके अंदर ग्रूट के बारे में थोड़ा सा कुछ लिख देते हैं, तो उसको मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे पेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ग्रूट के बारे में कुछ लिख दिया। Groot, a beloved character from the Marvel universe, is known for his distinctive appearance as a tree like creature. तो ये हमने टेक्स्ट भी ऐड कर दिया। अब इसके बाद हमारी जो navigation bar आएगी यहाँ पे, उसमें हमारे पास एलिमेंट्स होंगे, तो उनको भी हम ऐड कर लेते हैं। तो उसको ऐड करेंगे हम यहाँ पे nav ले लेते हैं, इसके अंदर अनऑर्डर्ड लिस्ट और अनऑर्डर्ड लिस्ट के अंदर एल आई आइटम्स और हमारा फॉन्ट ऑसम आइकन क्लास देते हैं इसको F A S F A home. तो हमारे होम आइकन आ गया और हम यहाँ पे लिख देंगे होम, तो हमारा होम भी लिखा हुआ आ गया। अब ऐसे ही हमारे पास एक अबाउट आएगा और एक कॉन्टैक्ट, तो यहाँ पे कर देते हैं अबाउट और इसके आइकन को चेंज करके कर देते हैं यूज़र ऑल्ट। सेव करते हैं तो हमारे पास अबाउट और उसका आइकन भी आ गया। अब इसके नीचे कर देते हैं एफ ए फ़ोन और यहाँ पे हम कर देंगे कॉन्टैक्ट। सेव करते हैं तो हमारे पास ये कॉन्टैक्ट और ये हमारे पास आइकन भी आ गया। अब ऊपर चलते हैं और यहाँ पे अपनी इमेज लगाते हैं I M G, और हमारी इमेज है Images फोल्डर में ग्रूट जेपैग और ऑल्ट में भी हम डाल देते हैं ग्रूट। सेव करते हैं तो अब हमारी इमेज लग चुकी है और आप देख सकते हैं कि हमारी इमेज बहुत ही बड़ी है। तो अब इसको सेट करते हैं अपने पेज को स्टाइल्स लगा के। तो चलते हैं अपने स्टाइल्स में, स्टाइल्स डॉट CSS. सबसे पहले अपना रूट एलिमेंट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे कर देंगे बॉक्स साइजिंग, बॉर्डर बॉक्स। अब इसके बाद बॉडी में आएंगे और बैकग्राउंड कलर कर देंगे ब्लैक, ओवरफ्लो एक्स कर देंगे हिडन।
और मार्जिन कर देंगे ज़ीरो। सेव करते हैं तो अब हमारे पास ये ऐसे कुछ सेट हो चुका है और बैकग्राउंड आ रहा है हमारा ब्लैक। तो उसके बाद हमारा कंटेनर आता है, सो डॉट कंटेनर और बैकग्राउंड कलर कर देंगे हम वाइट। सेव करते हैं तो हमारा ये बैकग्राउंड कलर वाइट हो चुका है। अब इसको विड्थ दे देते हैं hundred view port width and minimum height दे देते हैं हंड्रेड वी एच, पैडिंग दे देते हैं फिफ्टी पिक्सल। सेव करते हैं तो अब हमारे पास ये कंटेंट कुछ ऐसे आ रहा है। अब इसके बाद हमें यहाँ पे सर्कल बनाना है, तो सर्कल में हमारा सर्कल कंटेनर है और उसके अंदर सर्कल है। तो सबसे पहले हम सर्कल बनाते हैं, डॉट सर्कल, बैकग्राउंड कलर दे देंगे ब्लैक, हाइट दे देंगे टू हंड्रेड पिक्सल, विड्थ दे देंगे टू हंड्रेड पिक्सल, बॉर्डर रेडियस दे देंगे फिफ्टी परसेंट, पोजीशन दे देंगे रिलेटिव। सेव करते हैं तो अब हमारे पास ये सर्कल आ रहा है। अब इसके बाद हम यहाँ पे आते हैं डॉट सर्कल कंटेनर और पोजीशन कर देंगे इसकी फिक्स्ड, टॉप कर देंगे माइनस हंड्रेड पिक्सल, लेफ्ट भी कर देंगे माइनस हंड्रेड पिक्सल। तो आप देख सकते हैं हमारे सर्कल साइड में चला गया है। अब इसके बाद हमारे बटन आते हैं, जो बटन हमने लगाए हुए हैं, हमारा मेन्यू है और हमारा क्लोज बटन है, तो उस पर भी हम स्टाइलिंग दे लेते हैं। तो यहाँ पे आते हैं डॉट सर्कल बटन, इसको हम दे देंगे पोजीशन एब्सोल्यूट, टॉप कर देंगे फिफ्टी परसेंट, लेफ्ट कर देंगे फिफ्टी परसेंट, हाइट दे देंगे one hundred pixel, background transparent, border कर देंगे ज़ीरो, फॉन्ट साइज़ कर देंगे ट्वेंटी सिक्स पिक्सल एंड कलर दे देंगे वाइट। सेव करते हैं तो हमारे पास एक क्रॉस और हमारा मेन्यू यहाँ पे आ रहा है। अब इनको जो हमारा ओपन बटन है और क्लोज बटन है तो इनको भी हम स्टाइलिंग देते हैं। तो यहाँ पे आते हैं dot circle button dot open और यहाँ पे लेफ्ट सिक्सटी परसेंट। सेव करते हैं तो अब हमारे पास ये ओपन वाला बटन इस साइड को आ गया। अब नीचे आते हैं dot circle button dot close और यहाँ पे कर देंगे टॉप सिक्सटी परसेंट, ट्रांसफॉर्म कर देंगे rotate ninety degree and transform origin कर देंगे टॉप लेफ़्ट। तो अब हमारे पास वो क्रॉस कुछ इधर चला गया है तो वो रोटेट होके यहाँ पे आएगा। तो अभी हमें यहाँ पे क्लिक करके कुछ नहीं हो रहा, तो वो हम बाद में करेंगे। शो नैव करके एक क्लास बनाएंगे, उसमें ये सब करेंगे। पहले अपने कंटेंट को हम सेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आते हैं dot content I M G max width दे देंगे हंड्रेड परसेंट। सेव करते हैं तो अब हमारी इमेज कुछ सेट हो गई है। अब इसके बाद डॉट कंटेंट को लेते हैं और मैक्स विड्थ देते हैं थाउजेंड पिक्सल। अभी यहाँ पे हमारे पास कुछ ऊपर लग रहा है तो यहाँ पे हम दे देंगे margin fifty pixel and auto. Save करते हैं तो अब हमारे पास ये सही आ रहा है। अब इसके बाद हमारा एच वन टैग है और ये पैराग्राफ टैग है, तो पैराग्राफ को थोड़ी सी स्टाइलिंग देते हैं। यहाँ पे आते हैं डॉट कंटेंट पी एंड इसको हम लाइन हाइट दे देंगे वन पॉइंट फाइव। सेव करते हैं तो हमारे पास लाइन हाइट लग चुकी है। और अपने टेक्स्ट को ज़रा जस्टिफाई कर लेते हैं, टेक्स्ट लाइन जस्टिफाई। तो हमारे पास ये टेक्स्ट भी जस्टिफाई हो चुका है। अब ये हमारा कंटेंट सेट हो चुका है और अपनी इमेज को बॉर्डर रेडियस लगा देते हैं। तो यहाँ पे आते हैं और बॉर्डर रेडियस ट्वेंटी पिक्सल सेव करते हैं। तो अब ये इमेज हमारे पास अच्छी लग रही है बॉर्डर रेडियस लगा के। अब हमारी नैव रह गई है तो हमें नैव पे स्टाइलिंग लगानी है। हमारे कंटेंट की स्टाइलिंग लग चुकी है। तो नैव को शो करने के लिए हम ऊपर चलते हैं, यहाँ पे डॉट कंटेनर के नीचे, और यहाँ पे करते हैं dot container dot show nav और यहाँ पे इसको ट्रांसफॉर्म कर देंगे रोटेट माइनस ट्वेंटी डिग्री। सेव करते हैं। तो अब इंडेक्स डॉट एच टी एम में चलते हैं। यहाँ पे हमारे पास कंटेनर है और यहाँ पे इस क्लास लगा देंगे हम शो नैव। तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास ये कुछ डेटा तो हो गया है बट सही से नहीं हुआ। तो उसके लिए अब हमें यहाँ पे जाना पड़ेगा और ट्रांसफॉर्म ओरिजिन को चेंज करके टॉप लेफ्ट करना पड़ेगा। तो अब हमारे पास ये सही से हो रहा है। और इसके बाद ट्रांजिशन लगाते हैं हम ट्रांसफॉर्म, ट्रांसफॉर्म ज़ीरो पॉइंट फाइव सेकेंड लीनियर। अब जैसे ही मैं सेव करूँगा आप देखेंगे यहाँ पे हमें ट्रांजिशन दिखाई देगी। तो अब ये ट्रांजिशन हमें दिखाई दे रही है। तो हम JavaScript से शो नैव क्लास लगा देंगे, तो जब हम क्लिक करेंगे तो हमें ये ट्रांजिशन दिखाई दे। अब यहाँ पे हमारा क्रॉस नहीं आ रहा, हमें यहाँ पे ये मेन्यू ही शो हो रहा है। तो क्रॉस लगाने के लिए हमें इस सर्कल को रोटेट करना है। तो हम यहाँ पे नीचे चलते हैं सर्कल के नीचे dot container dot show nav and dot circle. अब इसके अंदर ट्रांसफॉर्म कर देंगे इसको हम rotate minus seventy degree, save करते हैं। तो ये हमारे पास क्रॉस आ रहा है। तो अब इसको भी हम ट्रांजिशन लगाते हैं, transition transform 0.5 second linear, save करते हैं। तो अब हमारे पास ये ट्रांजिशन हमें दिखाई दे रही है। अब मैं चाहता हूँ कि जो मेरी नैव में लिस्ट आइटम्स है वो मुझे यहाँ पे शो हो, तो उसके लिए नीचे चलते हैं और यहाँ पे नैव पे स्टाइलिंग लगाना स्टार्ट करते हैं। नैव में सबसे पहले पोजीशन दे देंगे हम फिक्स्ड, और इसके बाद बॉटम कर देंगे 40 पिक्सल, कलर दे देंगे वाइट, लेफ़्ट कर देंगे ज़ीरो एंड जेड इंडेक्स कर देंगे 100। सेव करते हैं। तो अब हमारे पास यहाँ पे लिस्ट आइटम्स दिखाई दे रही हैं। अब हमारी अनऑर्डर्ड लिस्ट है तो उसको स्टाइलिंग दे के इसको सेट करते हैं। लिस्ट स्टाइल टाइप कर देंगे नन एंड पैडिंग लेफ्ट कर देंगे 30 पिक्सल, सेव करते हैं। तो अब हमारे पास ये डॉट्स हट के साइड वाले लिस्ट स्टाइल टाइप नन हो गया। अब इसके बाद एल आई आइटम्स है तो इसको भी स्टाइलिंग दे लेते हैं हम। तो nav unordered list, list items, इसके अंदर टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म कर देंगे हम अपर केस, मार्जिन कर देंगे 40 पिक्सल, 0, सेव करते हैं। तो अब हमारे पास ये सेट हो गया। अब इनके बीच में यहाँ पे मार्जिन राइट दे देते हैं, तो उसके लिए यहाँ पे आते हैं nav U L L I I, इसके अंदर फॉन्ट साइज कर देते हैं इसका 20 पिक्सल, मार्जिन राइट कर देंगे 10 पिक्सल, सेव करते हैं। तो अब हमारे पास ये भी सेट हो गया। अब मेरे पास ये वाली आइटम थोड़ी आ गया है और ये वाली थोड़ी और आ गया है, तो उसके लिए यहाँ पे आते हैं और nav U L L I plus L I, तो सेकेंड एल आई सेलेक्ट हो जाएगा। इस पर हम मार्जिन लेफ्ट देते हैं 15 पिक्सल, सेव करते हैं। तो अब ये हमारे पास आगे चले गए नीचे वाले दो। अब मुझे थर्ड वाले को और आगे करना है तो मैं कर दूंगा nav U L L I plus L I plus L I, margin left 30 pixel, save करते हैं। तो अब ये आ रहा है, बट ये डायरेक्टली आ रहा है, तो इस पर भी हम ट्रांजिशन लगा देंगे, ट्रांसफॉर्म कर देंगे इसको। पहले इसको माइनस टू हंड्रेड परसेंट पे रखेंगे, फिर इसको ज़ीरो पे ले आएंगे। तो ऐसे लगेगा हमारे पास कि ये लेफ़्ट साइड से आ रहा है और यहाँ पे राइट साइड पे आके रुक रहा है। तो उसके लिए हमें यहाँ पे आना पड़ेगा और यहाँ पे हम कर देंगे ट्रांसफॉर्म कर देंगे इसको translate x minus two hundred percent और इसके नीचे ट्रांजिशन ट्रांसफॉर्म।
zero point four second ease in. Save करते हैं। अब हमें ऊपर जाना पड़ेगा, तो आप देख रहे होंगे कि हमारे पास ये लेफ़्ट साइड को जा रहे हैं। तो अब उसके लिए यहाँ पे आना पड़ेगा हमें डॉट कंटेनर शो नेव, इसके बाद नेव एंड एल आई, तो यहाँ पे प्लस लगाना पड़ेगा। अब इसके अंदर हम ट्रांसफॉर्म कर देंगे इसको ट्रांसलेट एक्स ज़ीरो एंड इसके बाद इसमें ट्रांजिशन डिले लगा देते हैं ज़ीरो पॉइंट थ्री सेकेंड। सेव करते हैं तो अब हमारे पास ये यहाँ पे आ रहा है। तो अब हम स्क्रिप्ट से लगाएंगे अपनी शो नेव क्लास को, तो अब हमारे पास ये ट्रांजिट होके सारा कुछ कम्प्लीटली चलेगा। तो इंडेक्स डॉट एच टी एम में चलते हैं और यहाँ से शो नेव को हटा देते हैं। अब स्क्रिप्ट में चलते हैं। सबसे पहले हम अपने बटन को सिलेक्ट करेंगे, ओपन क्लोज। ओपन ये है हमारे पास और क्लोज हमारे पास बाद में आता है, जो कि हमारे पास ये है button close and button open. तो इनको सिलेक्ट कर लेंगे और अपने कंटेनर को सिलेक्ट कर लेंगे। स्क्रिप्ट में चलते हैं, तो यहाँ पे आते हैं and const open equal to document dot query selector, यहाँ पे ओपन एंड ऐसे ही क्लोज को भी सिलेक्ट कर लेंगे, const close equal to document dot query selector और यहाँ पे डॉट क्लोज। और इसके बाद अपने कंटेनर को भी सिलेक्ट कर लेंगे, container equal to document dot query selector और यहाँ पे डॉट कंटेनर। अब इसके बाद हमें यहाँ पे क्या करना है कि जब वो पर्सन यहाँ पे क्लिक करे तो हमारे पास हमारी शो नेव क्लास ऐड हो जाए, और जैसे ही हमारे पास क्लोज बटन पे क्लिक करेगा तो हमारे पास शो नेव क्लास उससे रिमूव हो जाए। तो उसके लिए हम यहाँ पे आएंगे और ओपन पे ऐड इवेंट लिसनर लगाएंगे, क्लिक। यहाँ पे आते हैं open dot add event listener click. तो क्लिक करने पे क्या हो हमारे पास कंटेनर में क्लास ऐड हो जाए show nav. So container dot class list dot add और यहाँ पे शो नेव। सेव करते हैं और यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे पास हमारी नेव शो हो चुकी है, बट अभी क्लोज पे कुछ भी नहीं हो रहा। तो उसके लिए इस पे भी हम ऐड इवेंट लिसनर लगाएंगे और रिमूव कर देंगे क्लास को शो नेव को। So close dot add event listener click और यहाँ पे कंटेनर से हम क्लास को रिमूव कर देंगे शो नेव को, रिमूव शो nav save करते हैं और यहाँ पे अब मैं क्लिक करूँगा तो हमारे पास हमारी nav शो हो रही है और अब क्लोज पे क्लिक करूँगा तो हमारी nav बार चली जा रही है। तो अब हमारे पास ये Rotating Navigation कंप्लीट हो चुकी है using H T M L C S S and JavaScript. तो अगर हम यहाँ पे बटन पे क्लिक करें तो हमारे पास हमारी ये navigation शो हो रही है और अगर हम क्रॉस पे क्लिक करें तो हमारी navigation हाइड हो रही है। तो हमारा ये कंप्लीट हो चुका है और इसको अब हम फुल स्क्रीन में देखते हैं तो फुल स्क्रीन में हमारे पास कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है। और अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो हमारे पास हमारी navigation bar शो हो रही है और क्रॉस पे क्लिक करूँ तो हमारे पास वो हाइड हो रही है। तो हमारी ये Rotating Navigation कंप्लीट हो चुकी है using H T M L C S S and JavaScript. And इसका कंप्लीट कोड आपको इस गिटहब Repo में मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड हमारे यूट्यूब चैनल पे और भी JavaScript प्रोजेक्ट्स हैं तो आप इन्हें भी देख सकते हैं। एंड हमारे चैनल पे H T M L C S S projects भी हैं, जैसे Spotify clone, Netflix clone, Google clone, तो आप इन्हें भी देख सकते हैं। एंड हमारे यूट्यूब चैनल पे और भी कई सारी वीडियोज़ हैं, जैसे टेलविंड CSS tutorial की एक प्लेलिस्ट है पूरी, रिएक्ट मटीरियल यूआई की tutorial की प्लेलिस्ट है, CSS ट्रिक्स की प्लेलिस्ट है एंड रिएक्ट ट्यूटोरियल्स हैं, तो आप इन्हें भी देख सकते हैं। इसी के साथ इस वीडियो के लिए बस इतना ही। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.